नमस्कार आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Learn Math ECD में आज के वीडियो में हम रिंग थियोरी का एक और इंपोर्टन सब तॉपिक जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसे हम कहते हैं सेंटर ओफ अर रिंग आज के वीडियो में मैं इसकी definition जो है वो discuss करूँगी और next वीडियो से इस से रिलेटर थियोरम्स, properties और रिजर्ड्स जो है वो one by one explain करूँगी तो सबसे पहले तो center word जो आप सबसे पहले सुना करते थे वो आप सुना करते थे circle के लिए ये एक circle है और इस point को हम center कप कहते थे circle का जब उस point का distance इस boundary से किसी भी point से ले लो आप चाहे चाहे इसके साथ ले लो जाए इसके साथ ले लो ये हमेशा एक fix distance होता था वो हमेशा ही same होता था तब ऐसे point को हम कहते थे center of a circle इस तरह से हम सबसे पहले center word जो है वो circle के लिए सुना करते थे center का मतलब क्या है equality जहां पर उस point से हम boundary जो है circle की उन दोनों का जब distance लेंगे वो चाहे कोई भी point हो boundary पर वो हमेशा same रहता था अब इसी concept का इस्तमाल करते हुए हम ring theory के अंदर center बता रहे हैं लेकिन ring क्या है यह basically हमारे पास में collection of elements है जो कि कुछ properties को satisfy कर रहा है तो ऐसे में इसका center क्या होगा इसका center वो होगा हम suppose कहते हैं कि r जो है वो ring r plus dot का center है उस center कब होगा जब वो ring के हर एक element के साथ में commute करेगा यानि कि r x is equal to x r for all x belongs to r यहां पर दिभी देखिए equality आ रही है equality का मतलब क्या हुआ कि r को अगर आप ring के किसी भी element के साथ में चाहिए आप left से multiply करो या फिर उसे आप right से multiply करो जो product है वो same आएगा तो ऐसे point को हम कहते है center of a ring और जैसा कि हम सवतल में देखते थे कि center हमेशा unique होता था लेकिन यहां पर हमारे पास में एक mathematical figure नहीं है एक set है collection of elements तो यहां पर एक या उससे जादा centers होते हैं और collection of all these points को हम से denote करते हैं zr से collection of all these points जो कि इस criteria को satisfy कर रहे हैं उसे हम denote करते हैं zr से तो चलिए इसकी जो formal definition है वह मैं आपको लिखके बताती हूँ let r plus dot be a ring we define center of r that is किस से denote किया जाता इसको zr से इसमें वो सभी points आजाते हैं zr के अंदर जो कि r के जितने भी points हैं सब के साथ में commute करें यानि कि zr is equal to r belongs to r such that rx is equal to xr for all x belongs to r तो यह हमारे पास में concept है center of a ring का और इसमें हमारे पास में कौन से elements आ रहे हैं all those elements of r which commute with all the elements of r suppose हमें ऐसा कोई element मिल जाता है जो कि थोड़े से elements के साथ commute कर रहा है suppose हमारे पास में यह एक ring है collection of elements है जहां पर एक element हमें मिल जाता है r1 जो कि इतने elements के साथ में commute कर रहा है बट यह जो इतने थोड़े से elements हैं इनके साथ commute नहीं कर रहा है तो वो हमारे पास में r1 जो है वो zr को belong नहीं करेगा कोई भी element zr को belong कप करेगा जब वो r के सभी elements इन सभी elements के साथ में commute करें तो यह हमारे पास में definition थी center of a ring की अब यहां पर मैं आपको एक note बताना चाहूंगी की zr यानि की center of a ring चाहे कोई भी ring हो आपकी with any binary operations zr जो है वो हमेशा ही non-empty होगा इसका reason क्या है because 0 belongs to r 0 क्या होता है हमारा? 0 is the additive identity of r such that 0 को आप r के किसी भी element से multiply कीजे चाहे left side से 0 आएगा चाहे right side से 0 आएगा तो आपको क्या मिल गया? 0 into x is equal to x into 0 for all x belongs to r therefore हमारे पास में 0 किसको belong कर गया? zr को और इसी तरह से अगर हमारे पास में additive identity zr यानि center of a ring को belong करती है इसका मतलब की हमारे पास में zr जो है वो क्या है? non-empty यह हमेशा ही चाहे कोई भी ring हो zr हमेशा ही non-empty होता है next video में हम इससे related इसी topic के अंदर एक theorem करेंगे जहां पर हम यह कहलेंगे कि zr यानि center of a ring जो है वो एक arm subset नहीं होता ring का वो उसका subring होता है इस तरह से आज की यह जो definition है center of a ring की वो यही पे complete होती है अगर आपको आज का मेरा ये video पसंद आता है तो video को like करें future में इसी तरह से higher mathematics के videos देखने के लिए learn math easily चानल को subscribe करना बिल्कुल भी न भूले thank you so much for watching this